हेलो स्टुडेंट्स, हावार्यू आल, आई होप यू आल, फिट एन फाइन, टुडे वी विल लर्न यूनिट शिक्स, आजे आपने दोरन दसनो यूनिट शिक्स, जेनू नाम छे, आई लव यू टीचर, एना विशे अभ्यास करवाना छिए, पाठनू संपुन बाशांतर, पाठ मा आवता अगरा शब्दो, औने पाठ मा आवता सवाल जवाब, जे बोड एक्जाम माटे खूब जगत्याना छे, त्यानू पन आपने ब्यास करीशू, समझीशू के प्रशोना जवाब कई रिते लखवा मा आवे छे मित्रो, ओके, तो आ पाठनी अंदर, आपने है पाठ टू, आना पच्छी अपलोड करवा मा आवशे, तो ध्यान राग जो समपून पाठ मा चालो त्यारे, शरू करिए, पाठनो प्रथम पेरेग्राप छे, हेलन केलर बिकेम डेफ एन ब्लाइंड, एटले के हेलन केलर बिकेम एटले बनी गई, डेफ एन ब्लाइंड, ब सिंस नू मतलब यो थशे के होवा थी, सिंस एटले ने कारणे अथवा तो होवा थी, she was deaf, ते बहरी होवा थी, she did not learn to speak, ते बोलता सिखी नई, ते बहरी होवा ने कारणे ते बोलता न सिखी शकी, So her parents, ते थी तेना मातापिता, were extremely worried, अत्यंत चिंतित हता, तेना मातापिता अत्यंत चिंतित हता, then, पच्छी, they found Miss Sullivan, पच्छी ते ओने मली गया, Miss Sullivan, तो Miss Sullivan कौन? A Teacher for the Deaf and Blind, बहरा अने आधला लोकों माते ना एक शिक्षी का हता, Miss Sullivan, अने Helen ना मातापिताए, Miss Sullivan ने सोधी काड़या, That changed Helen's life, तेमने बदली नाखी Helen नी जिंदगी ने, Helen ना जीवन माजे परिवर्तन आवियू, ते आटीचर ना कारणे आवियू, Here is an account, एटले के अहीं एक एहवाल आपियो छे, of the turning point, जे महत्पनो तबक्को छे, Helen ना जीवन नो, in her life, एना जीवन माँ, जे महत्पनो तबक्को आवियो, एना सिक्षक साथे जे अनो मेडाप थयो, इजे तबक्को छे, महत्पनो तबक्को, तेनो अहीं एहवाल आपियो In her own words, एटले के एना पोताना शब्दो मा, तो आपेरेग्राप पर थी, आपडो सवाल नंबर एक छे, Why were Helen's parents worried? Helen ना माता पिता शा माटे चिन्तित हता, तो आपड़े आंसर नी शरू आत करीशू, Helen's parents करता तरीके आगल जशे, अने वर सहाय कारक्रिया पतरीके पाछल मुक पिशू मित्रो, बराबर, तो जवाब बंशे, Helen's parents were worried, Helen ना माता पिता चिन्तित हता, because, कारण के, since she was deaf, ते बहरी होवा थी, she did not learn to speak, ते बोलता न सीखी, ए कारण हतू, Helen ना माता पिता नी चिन्तानू, ओके मित्रो, तेर बाद, next, question number 2, What was Miss Sullivan? Miss Sullivan शू हता? एमनू काम शू हतू? तो आपनने ख्याल छे paragraph पर थी, कि Miss Sullivan बहरा अने आंधला लोको माते ना सिख्षक हता, ओके, तो आपड़े आंसर लखीशू, Miss Sullivan was a teacher for the deaf and blind, Miss Sullivan बहरा अने आंधला लोको माते ना सिख्षक हता, ओके मित्रो, चालो तेर, आगल वदिय Next paragraph मारा सिख्षिका, एन सुलिवान, came to our house that day, ते दिवशे, मारा सिख्षिका, एन सुलिवान, अमारा घरे आवया हता Next day, एतले के बिजा दिवशे, जे दिवशे टीचर आवया, एना बिजा दिवशे, she laid me, ते मने दोरी गया, into her room, तेमना रूम मा, तेमना उरडा मा, and gave me a doll, अने मने एक डिंगली आपी Okay, त्यार बाद, next paragraph छे, I played with it, हूँ ते डिंगली साथे रमी, for a while, थोड़ी वार माटे, थोड़ा समय माटे Then, Miss Sullivan made some finger moments, पच्छी Miss Sullivan ने, made some finger moments, एकले आँगली वड़े थोड़ी का हलन चलन करी, थोड़ी का हिलचाल करी On my palm, मारी हथेली पर, मारी हथेली पर, Miss Sullivan ने, आँगली वड़े थोड़ी हलन चलन करी It was an exciting experience, अने ते जे अनुभव हतो, ते एक रोमांचक अनुभव हतो It was an exciting experience, ते एक रोमांचक अनुभव हतो I got interested, एकले के मने रस पड़वा लागयो, in that play, एकले रमत, मने ते रमत मां रस पड़वा लागयो And started, अने में शरू कर्यू, Imitating the moments, एज हलन चलन नी नकल करवानू में शरू कर्यू कई नकल, she made with her finger, जे ते तेमनी आंगली वड़े करता हता Teacher जे पोतानी आंगली वड़े हलन चलन करता हता, एनी नकल करवानू में शरू कर्यू When I finally succeeded, जे रिते टीचर आंगली वड़े हलन चलन करता हता, ए प्रमाने I didn't know that, हूँ तो जानती जनो हती के I was spelling doll के हूँ तो doll नो spelling लखी रही हती, doll नी जोड़नी करी रही हती मारी हतेली मा एटले के teacher है, एनी हतेली मा D-O-L-L spelling लखी ने समझावे वैने के जे वस्तू तू रमी रही छे एने D-O-L-L कहवाई छे बराबर, तो आप एरेग्राप पर थी, आपड़ो सवाल नंबर नेक्स्ट छे question number 3, how old was Helen, Helen केटली उमरनी हती, when मिस सुलिवान स्टार्टेड टिचिंग हर ज्यारे मिस सुलिवाने, तैने भणावानू सरू कर्यू, त्यारे Helen केटली उमरनी हती तो आपड़े जोड़ो फर्स्ट परेग्राफ मा, के Helen साथ वरस नी हती, बराबर छे चालो, तो यहनो जवाब बन शे, Helen was 7 years old, Helen साथ वरस नी उमरनी हती, when मिस सुलिवान स्टार्टेड टिचिंग हर ज्यारे मिस सुलिवाने, तैने भणावानू सरू कर्यू, त्यारे Helen साथ वरस नी उमरनी हती चालो, आगलवदी है, त्यार बाद, next question question number 4, what did मिस सुलिवान गीव हैलन, मिस सुलिवाने हैलनने शु आप्यू, और बीजो सवाल छे, what did हैलन डू विथ इट, हैलनने तैनी साथे शु कर्यू, तो मिस सुलिवाने हैलनने शु आप्यू छे मित्रो, एक डॉल आपी छे, एक ढिंगली आपी छे, सवाल मां डीड आ ख्या पच्छी, गीवनों भुद्काल करूँ पडशे, गेव, तो मिस सुलिवान गेव हैलन अडॉल, मिस सुलिवाने हैलनने एक डिंगली आपी, और बीजो सवाल है तो, के what did हैलन डू विथ इट, हैलनने तैनी साथे शु कर्यू, तो बीजो सवाल छे, यहनो जवाब ब एलन तैनी साथे रमी, for a while, for a while एटले, थोडाक समय माटे, ओके, त्यार बाद, next question, question number 5, what was an exciting experience for हैलन, हैलन माटे रोमांचक अनुभाव शु हतो, तो यहनो आंसर बन शे, मिस सुलिवान मेड सम फिंगर मुमेंट्स, मिस सुलिवाने करी थोडीक आंगली वडे हलन चलन, on ह हैलन स्पाम, हैलन नी हतेली पर, it was an exciting experience for हर, ते हैलन माटे एक रोमांचक अनुभाव हतो, बराबर मित्रो, चार बाद, अगल बदिये, question number 6, why was हैलन थ्रिल्ड, हैलन शा माटे रोमांचीत हती, हैलन ना रोमांचनु कारण शु हतो, तो यहनो आंसर लखीशु आपडे, सव हैलन थ्रिल्ड, हैलन रोमांचीत हती, because कारण के, she succeeded, कारण के ते सफल थाई हती, incorrectly imitating the finger moments of मिस सुलिवान, मिस सुलिवान नी आंगलियों नी जे हलन चलन हती, एनी नकल करवामा, अने साच्ची रिते नकल करवामा, हैलन सक्सीड इटले के सफल थाई हती, इटला माटे हैलन रोमांचीत हती, बराबर मित्रो, त्यार बाद अगल वदिये, question number 7, which was the first word that Helen learnt, कयो हतो ए प्रथम शब्द, इस शब्द कयो हतो, जे Helen सौथी पहला शीखी, which was the first word that Helen learnt, ते कयो शब्द हतो, जे Helen सौथी पहला शीखी, तो ए शब्द हतो डॉल, ओके, तो सवाल माथी शरुआ करीशू आपड़े, जवाब लखीशू आरीते, the first word that Helen learnt, ए प्रथम शब्द, जे Helen सीखी, was ए हतो डॉल, ओके, चालो मित्रो, त्यार बाद आगल वदिशू, next paragraph, Helen कहे छे, some days later, थोड़ाक दिवशो बाद, we were walking in our garden, अमें अमारा बगीचा मा चाली राया हता, अमें एटले Helen पोते, अने एन याजे teacher हता, एन सुलिवान, बनने जणा बगीचा मा चाली राया हता, Suddenly my teacher, अचानक मारी सिक्षिक आए, put my hand, मारा हाथने मुकी दिदो, under the water tap, पाणी ना नलनी नीचे, वहतू पाणी हतू नलमा थी, अने ए पाणी ना नलनी नीचे, teacher है Helen ना हाथने मुकी दिदो, As the cool flow of water ran over one hand, as the cool flow of water, जेवो पाणी नो ठंडो प्रवा, रैन ओवर वन हैंड, एक हाथ पर थैने वहो, जेवो पाणी नो ठंडो प्रवा, एक हाथ पर थैने वहो, she is spelled, तेने जोर्णी लखी, एटले के teacher है, जोर्णी करी, W-A-T-E-R, water, on my other palm, मारी बीजी हत्यली मा, teacher है, spelling लख्यो, W-A-T-E-R, एटले के तारा जे हाथ मा, वही रहुँ छे, बीजा हाथ मा, एने W-A-T-E-R, water कहवाई छे, we played this game, अमें आ रमत रमता हता, everyday, the rose, कई रमत रमता हता मित्रो, touching different objects, अलग-अलग वस्तु अनो स्पर्ष करवानी, अने ए वस्तु नू नाम सूच है, ते हत्यली मा, लखी ने जणावानू, आ रमत, तेवो दरोज रमता हता, It awakened my soul, तेने मारी आत्माने जागरूत करी, अलग-अलग वस्तु अनो स्पर्ष करवानी जे रमत छे, तेना थी हेलननी आत्मा जागरूत थाई, करण के एनी पहला तो ए जाने कोई वस्तु हो, एमच पड़ी रहती हती, परन्तु हवे एने लाग्यू, के जाने एना मा पन आत्मा छे, एनी आत्मा जागरूत थाई, I came to know that, हेलन कहे छे मने जानवा मलिव के, I came to know that, everything had a name, दरेक वस्तुनू एक नाम हतु, ए मने जानवा मलिव, Now each name gave birth, हवे दरेक नामे जन्म आपयो, to a new thought, एक नवा विचारने जन्मा आपयो, Every object I touched, every object, object एटले वस्तु, every object I touched, दरेक वस्तु जैनों में स्पर्ष कर्यो, Seemed ए लाक्ती हती, to throb with life, जिंदगी थी धबक्ती होय, एउ लाक्तु हतु, दरेक वस्तु के जैनों में स्पर्ष कर्यो, ए जाने जिंदगी थी धबक्ती होय, तेउ लाक्तु हतु, अहा, अरे वा, I was connected, हुँ जोडाई गई, with the world, दुनिया साथे, अरे वा, I was connected with the world, हुँ दुनिया साथे, connect थे गई, जोडाई गई, through all the words, आ बधा शब्दो द्वारा, जाने के हुँ दुनिया साथे, जोडाई गई, ओके मित्रो, तो पेरेग्राफ पर थी, आपड़ो question number 8 छे, what did the teacher suddenly do, सिक्षी काये, अचानक शू कर्यू, तो अपने ख्याल छे के सिक्षी काये, अचानक हेलना हाथने, पाणी ना नळनी नीचे मुकी दिदो, बराबर, तो answer लखी शू आपड़े, suddenly, अचानक, एका एक, the teacher put Helen's hand, सिक्षी काये, मुकी दिदो, Helen ना हाथने, under the water tap, पाणी ना नळनी नीचे, ओके मित्रो, त्यार बाद, next, question number 9, what did the teacher do on Helen's palm, सिक्षी काये, Helen नी हत्यली पर सू कर्यू, तो आपने ख्याल छे, paragraph मा लख्यू छे, के teacher ए Helen ना बीजा हाथ पर, बीजी हत्यली पर, water spelling लख्यो, ओके, तो answer आउशे, as the cool flow of water ran over one hand, as the cool flow of water ran over one hand, जेवो ठंडा पाणी नो प्रवाह, एक हाथ पर थैने वह्यो, the teacher spelt, teacher है, जोरुणी करी, water नी, w-a-t-e-r, water, एटले के पाणी शब्द लख्यो, on Helen's other palm, Helen नी बीजी एत्यली परने, आ जवाब आपनने, paragraph मा, second line मा, मली जशे, ओके, चाल, आगल वदीशू, सवाल नंबर 10 छे, what awakened Helen's soul, Helen नी आत्मा शेना थी जागरत थाई, Helen ने क्यारे वु लागियू, के तेनी आत्मा जागरूत थाई छे, तो एनो आंसर लखिशू, touching different objects and spell their names on the palm, एटले के, जुदी-जुदी वस्तु अनो स्पर्श करवो, अने तेमना नामोंने हथेली पर लखवा, तेमना नामोंने हथेली पर लखवा, एना थी, awakened Helen's soul, Helen नी आत्मा जागरूत थाई, ओके, त्यार बाद, question number 11, how was Helen connected with the world, Helen दुनिया साथे के विरिते जुडाई गई, तो Helen आ बधा शब्दो द्वारा, आ बधा शब्दो जे ए सीखी, वस्तु अनो स्पर्श करी करीने, एना द्वारा ए दुनिया साथे जुडाई गई, तो आंसर लगती वक्ते ध्यान राखवानू छे के Helen ने आपड़े करता तरीके आगल लखी शू, अने was आपड़े Helen नी पछी लखी शू, ओके मित्रो, तो आंसर बन्द शे, Helen was connected with the world, Helen दुनिया साथे जुडाई गई, through different words, जुदा जुदा, शब्दो द्वारा, राइट, चालो, आगल वधी है, नेक्स्ट पेरेग्राफ, मिस सुलिवान यूजडटू टेक मी, टु लॉँजडटू टेक मी, अहियां यूजडटू नो मतलब थाए छे के कोई व्यक्ति टेवा एलू हतू बुद्धकाल मा, कोई क्रिया करवा माटे, एना माटे आ, साहाय कारक शब्द छे, मिस सुलिवान यूजडटू टेक मी, एकले के मिस सुलिवान मने लई जता हता, to long walks, लांबा अंतर सुधी चालवा माटे, every morning, दरोट सवारे, मिस सुलिवान मने दूर अंतर सुधी, लांबा अंतर सुधी चालवा माटे, लई जता हता, I had a lot of questions to ask, मारी पासे पुछकल प्र हूं एमना हथेली पर कहींक लखती, I would write something on her palm, Helen ने कहीं पुछू छे, तो ये हथेली मा लखी ने पुछती हती, एटले Helen कहे छे, I would write something on her palm, हूं तेमनी हथेली पर कहींक लखती हती, जे पन मारे सवाल पुछो हो एमने, and in turn, अने एना बदला मा, she would talk into my palm, ते वात करता हाता मारी हथेली मा, as people talk, जेम लोको वात करे छे, into a baby's ear, एक बालक ना कान मा, अपड़े धिमे धिमे बोली ने, एने के रिते समझावता हो ये छिए, ए रिते Helen ना जे टीचर हता, मिस सुलिवान, ए Helen नी हथेली मा, धिमे धिमे लखी लखी ने, एने समझावता हता, मारी सिक्षिकाय, मारी उत्सुकताने, मारी जिगनाशाने, संतोष आपे वहतो, संतोष आपो, अने क्यूरियोसिटी उत्सुकता, Now everything around me, हवे मारी आसपासनी दरेक वस्तु, was full of life, जिंदगी थी भरपूर हती, love एटले के प्रेम थी भरपूर हती, and joy एटले आनन्द थी भरपूर हती, हवे मारी आसपासनी दरेक वस्तु, जीवन प्रेम अने खुशी थी भरपूर हती, तो पेरेग्राप पर थी, आपडो Question number 12 छे, How would Miss Sullivan and Helen communicate? Helen अने Miss Sullivan के वरिते वाचित करता हता, Helen के वरिते सवाल करती हती, Miss Sullivan के वरिते जवाब आपता हता, तो एनो answer आउशे, If Helen had a question to ask, जो Helen ने कोई सवाल होए, पुछवानो होए, she would write something, तो ते कईक लगती, on Miss Sullivan's palm, Miss Sullivan नी हथेली पर, And in turn, अने जवाब मा, Miss Sullivan would write, Miss Sullivan लगता हता, into Helen's palm, Helen नी हथेली मा, as people talk into a baby's ear, जेम लोको वाद करे छे, बालकना कान मा, धिमे धिमे, तेने समझावी ने, ए रिते Miss Sullivan, Helen नी हथेली मा समझावता हता, बराबर मित्रो, त्यारबाद अगलवद ये, next paragraph, The second stage of learning was more difficult, Helen कहे छे, के, अमारा अभ्यास नो जे बिजो तबक्को हतो, The second stage, बिजो तबक्को, of learning, अभ्यास नो, was more difficult, वधारे मुश्केल हतो, वधारे अगरो हतो, It was also based on the sense of touch, it was also based, तेपन आधारित हतो, on the sense of touch, स्परशेंद्रिय पर, कराण के आपड़े पहला तबक्कामा पने एज जोयू छे, के टीचर स्पर्श द्वारा एने शब्दो सिखाउता हता, तो एज प्रमाने, आजे बिजो तबक्को छे, तेपन स्पर्शेंद्रिय पर आधारित हतो, मिस सुलिवान वूड स्पीक अ वर्ड, मिस सुलिवान एक शब्द बोलता, and ask me, एलन कहे छे, के मिस सुलिवान एक शब्द बोलता, and ask me, अने मने कहता, to touch her lips, तेमना होठनो स्पर्श करवानू, and throat, अने गड़ानो स्पर्श करवानू, slowly, एकले धिमे थी, धिमे थी तेमना होठ, अने गड़ानो स्पर्श करवानू, मने कहता, I learnt to speak, हुँ बोलता सिखी गई, through the moments of the lips, होठना हलन चलन वड़े, and the vibration in the throat, अने गड़ानी दुरुजारी वड़े, हुँ बोलता सिखी गई, when I uttered my first word, ज्यारे मे मारो प्रथम शब्द बोल्यो, It gave me boundless delight, ते शब्द ये मने आपी, boundless delight, एटले के अनहद खुशी आपी, अनहद आनन्द आप्यो, एना आनन्द नी कोई हद नो थी, जैरे एने पोतानो प्रथम शब्द बोल्यो त्यारे, Now I started talking, हवे में शरू कर्यों बोल्वानू, Helen कहे चे के हवे में बोल्वानू के वातो कर्वानू शरू कर्यों, With my toys, मारा रमकडाओ साथे, stones एटले मारा पत्थरों साथे, Trees, एना घरनी आसपास आवेला रुक्षो, And birds in the garden, अना बगी चामा जेपन पक्षियों आवता, एनी साथे हेलने वातो कर्वानू शरू कर्यों, I felt amazed, मने आश्चर्य थयो, And delighted, अने आनन्द पन थयो, Helen कहे चे के मने आश्चर्य थयो, As my sister ran to me, जारे मारी बेहन दोडती मारी पासे आवी, When I called her, जारे मैं तेने बोलावी, And my dog obeyed my commands, अने मारा कुत्राए, मारा आदेशोनू जारे पालन कर्यो, त्यारे मने खुबज आश्चर्य पन थयो, अने आनन्द पन थयो, एने खबर पड़ी गई के मने बोलता आवडी गईू छे, करण के ते सांबली शक्ती नो अती, तेनो आवज निकल तो, एने खाली अनुभव थतो पोताना आवज नो, एने संभडातो नो तो आवज, पन जारे बेहन दोडती आवी छे, कुत्राए जारे आगनावनो पालन कर्यो छे, त्यारे न लाग्यू के मने खरे खरे बोलता आवडी गईू, I was able to speak, हुँ बोलवा माटे शक्षम हती, I was able to speak, हुँ बोलवा माटे शक्षम हती, It was a miracle, ते चमतकार हतो, एना माटे तो खरे खरा चमतकार जहतो, बराबर मित्रो, तो अपे रेग्राप पर थी आपड़ो सवाल छे, सवाल नूबर तेर, On what was the second stage of learning based? हैलना अभ्यास नो जे बिजो तबक को हतो, ए शेना पर आधारी थातो, तो आपड़ने ख्याल छे, के ना अभ्यास नो बिजो तबक को, सवाल माथी आपड़े जवाबनी शरुआत करीशू, अगर लखीशू, अने वाज ने आपड़े पाचल लेजीशू, तो आंसर बनशे, अभ्यास नो बिजो तबक को आधारी थातो, on the sense of touch, सवाल नूबर चवद, How did Helen learn to speak? Helen के वरिते बोलता शीखी? Helen ने बोलता के वरिते आवड़ी गईू? तो मिस सुलिवान जारे बोलता कोई शब्द, त्यारे ए Helen ने पोताना होट, अने गड़ा उपर हाथ राखवानू कहता हाता, स्पर्श करवानू कहता हाता, अने ए रिते Helen बोलता शीखी? मिस सुलिवान एक शब्द बोलता एंड आस्क हैलन अने हैलन ने कहता, तो टच हर लिप्स, तेना होट नो स्पर्श करवानू, अन् थ्रॉट अने गड़ा नो स्पर्श करवानू, इन दिस वे, आरिते, Helen learnt to speak, Helen बोलता सीखी गई, थ्रू दो मुमेंट्स अब लिप्स, ओटना हलन चलन वड़े, अन् द वाइब्रेशन इन थ्रॉट अने गड़ानी दुरुजारी वड़े, Helen बोलता सीखी गई, बराबर मित्रो, त्यार बाद, Q.15, How did the sense of touch help Helen in learning words? How did the sense of touch help Helen? स्पर्शेंद्रिये Helen ने के वरिते मदद करी? In learning words, शब्दो शिखवामा, तो एनो अंसर बन्चे, Helen learnt to speak, Helen बोलता सीखी, थ्रू द मुमेंट्स अब लिप्स, होटना हलन चलन वड़े, and vibration in the throat, अने गड़ानी दुरूजारी वड़े, तो आ एक प्रकारनी स्पर्शेंद्रिये ज़ती, स्पर्श द्वाराज ए शब्दो सीखी छे, स्पर्श द्वाराज ते बोलता सीखी छे, इटला माटे आ प्रमाणे हेलन ने स्पर्शेंद्रिये मदत करी कहवाए, ओके, त्यार बाद, question number 16, when was Helen delighted? Helen क्यारे आनन्दित थाई गई, क्यारे एकदम खुश थाई गई, तो यहनों आंसर लखीशू आपड़े, Helen ने करता तरीके आगल लखीशू, उने वाज सहायकार क्रिया पतरी के पाछड, ओके, तो जवाब बनशे, Helen was delighted, Helen आनन्दित थाई गई, when she uttered her first word, when she uttered, जारे तेने बोल्यो, अथवा जारे तेने उच्चार्यो, her first word, एनो प्रथम शब्द, ओके, चाल, अगल वदिये, त्यार बाद, question number 17, what did Helen do, Helen ने शू करियू, after uttering the first word, Helen ने प्रथम शब्द उच्चार्या पछी, शू करियू, तो एनो आंसर लखीशू, after uttering the first word, प्रथम शब्द उच्चार्या बाद, अथवा प्रथम शब्द बोल्या बाद, Helen started talking with her toys, Helen ने शरू करियू, तेना रमकडाओ साथे वातों करवानू, stones, trees and birds, पत्थर, व्रुक्षों अने पक्षियों साथे, in the garden, बगी चामा, चाब, त्यार बाद आगल वधीशू मित्रो, next question, question number 18, what was a miracle, चमतकार शू हतो, कई वस्तु हती, जे चमतकार हती Helen माटे, तो आंसर आउशे, Helen was able to speak, Helen बोलवा माटे समर्थ हती, सक्षम हती, it was a miracle, ते चमतकार हतो, Helen was able to speak, it was a miracle, चालो, त्यार बाद आगल वधीए, next paragraph, Helen कहे छे, when I studied seriously, जारे हूं गंभीरता थी अभ्यास करती, अथ्वा जारे हूं गंभीरता थी भनती, it seemed more like play, ते रमज्यव अधू लागतू हतू, then work, कार्य करता, एटले के कार्य नोतू लागतू, पन रमज्यव लागतू हतू, whenever anything delighted, जारे पन कोई वस्तू, delighted, आनन्दापती, और interested me, मिस सुलिवान वोट टॉक अबाउट धेट, ते रिते, ते ते ना विश्यवात करता, जारे मने कोई पन वस्तू आनन्दापती, अथ्वा तो मने कोई पन वस्तू जारे रस जगाडती, ते रिते, शी टॉट सब्जेक्ट्स लाइक सायन्स, ते विग्नान जिवा विश्यवा विश्यवा ने भणावता, बाई मेकिंग इट, तेने बनावीने, सो इंट्रेस्टिंग धेट, एटलो बदो रस्प्रद के, आई रिमेंबड एवरिथिंग, मने बद्धूज याद रही जतू, मने दरेक वस्तु याद रही जती, एव उ कहे छे हेलन, के विग्नान जिवा विश्यवा विश्यवा ने पन, मिस सुलिवान एटलो रस्प्रद बनावीने बणावता, के मने बद्धूज याद रही जतू हतू, मिस सुलिवान विश्यवान विश्यवा नी अजोड वात शू हती, कई वस्तू येवी हती, के जे मिस सुलिवान माज होई शके, तो येनो आंसर छे, वेनेवर एनिफिंग डिलाइटेड और इंट्रेस्टेड हेलन, ज्यारे पन, कोई पन वस्तू, हेलन ने आनंदाप्ती अथवातो एने जारेमा रस पड़तो, त्यारे मिस सुलिवान वोट टॉक अबाउट धेट, त्यारे मिस सुलिवान तैना विश्यवात करता, एज इफ जाने के, शी वर अ लिटल गर्ल हरसेल्फ, जाने के ते एक पोते नानी छोकरी होए, ते रिते एने विश्यवात करता हाता, तो आ वस्तू जे हती, ए मिस सुलिवान विश्यवान अजोड हती, त्यार बाद, question number 20, why did Helen remember everything she was taught, Helen ने शिखवा मावती दरेक वस्तू तैने शामाटे याद रही जती हती, Helen ने शिखवा मावती दरेक वस्तू तैने याद रही जती हती, because कारण के her teacher made all the subjects, कारण के तेना जे teacher हता यानी जे शिखशिका हती, made all the subjects, ए बद्धाज विश्यवाने बनावी देता हता, very interesting, खुबज रस्प्रत बनावी देता हता, एटला माटे Helen ने दरेक वस्तू जे एने शिखवा मावती हती, ते याद रही जती हती, ब्राबर विद्ध्यार्थी मित्रो, तो आज छे आपड़ा unit 6, I love you teacher, एनो part 1, part 2 नो वीडियो टूंक समय मा अपलोड करवा मा आउशे, आशार आखूछू के तमने बधाज प्रश्णोना जवाब समझे गया शमित्रो, एनी साथे जे आना अगरा शब्दो छे, एपन खास तमारा तियार करवाना छे, फरी मुलाकत करीशू बिजा विडियो साथे, त्यां सुदी रजा आप जो, गुडबाई